Hello everyone, welcome to Target Entrance Exam YouTube channel. हम लोग अपनी UP B.Ed 2023 entrance exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिसमें से आपकी क्लासेस की टाइमिंग ये रही, आपकी क्लासेस रेगुलर इस टाइम पे चल रही हैं। देख लीजिए, आप लोग जुड़ जाइए क्लास से। हाँ, आप लोग जुड़ जाइए। गुड मॉर्निंग एवरीवन। देखिए आपकी क्लासेस की ये टाइमिंग है, सुबह दस बजे, सुबह दस बजे आपकी हिंदी की क्लास चल रही है और शाम को सुबह साढ़े दस बजे आपकी सामान्य ज्ञान, शाम छः बजे आपकी सामान्य ज्ञान विज्ञान और कला वर्ग की, और शाम छः बजे आपकी रीजनिंग की क्लासेस चल रही। साढ़े छः बजे नहीं है, छः बजे आपकी रीजनिंग की क्लास है, ठीक है। तो आप लोग जल्दी से जुड़ जाइए और क्लास को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और क्लास को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन, आज हम लोग अपना सामान्य ज्ञान का प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं। तो ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है आपका, चंपारण सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन शामिल थे? बताइए इसका क्या आंसर हो जाएगा। चंपारण सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन शामिल थे? ए वल्लभ भाई पटेल व विनोबा भावे, बी जवाहरलाल नेहरू व राजेंद्र प्रसाद, सी राजेंद्र प्रसाद व अनुग्रह नारायण सिंह, या डी महादेव देसाई व मणिबेन पटेल। बताइए क्या आंसर हो जाएगा। चंपा चंपाग्रह चंपारण सत्याग्रह कौन शामिल थे महात्मा गांधी के साथ? ट्वेंटी सेवन का आंसर दीजिए आप लोग। ट्वेंटी सेवन का सही आंसर हो जाएगा हमारा राजेंद्र प्रसाद व अनुग्रह नारायण सिंह, ठीक है। ट्वेंटी एट क्वेश्चन, आपके कल ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन हो चुके थे, उसके आगे क्वेश्चन आज हम करा रहे हैं और आपका प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी एट क्वेश्चन, नाइनटीन फिफ्टी सेवन ईस्वी में किस समिति ने भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज की सर्वप्रथम सिफारिश की थी? त्रिस्तरीय पंचायती राज की किसने सिफारिश की थी? ए अशोक मेहता समिति, बी सीतलवाड़ समिति, सी बलवंत राय मेहता समिति या डी हनुमंतैया समिति। बताइए क्या आंसर हो जाएगा ट्वेंटी एट क्वेश्चन का। तो इसका सही आंसर है हमारा बलवंत राय मेहता समिति, ठीक है। चलिए ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसको देता है? उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसको देता है? बताइए क्या आंसर हो जाएगा। ए राष्ट्रपति, बी अपने उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, सी भारत के मुख्य न्यायाधीश या डी अपने राज्य के राज्यपाल। उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसको देता है? I think ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं पहले, तो इसका सही आंसर है हमारा ए राष्ट्रपति, इसका बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। चलिए थर्टी क्वेश्चन, राउरकेला में लौह इस्पात संयंत्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई थी? राउरकेला में लौह इस्पात संयंत्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई थी? बताइए क्या है। A Germany, B Britain, C रूस या डी जापान। थर्टी क्वेश्चन का आंसर देंगे आप लोग। और थर्टी क्वेश्चन का हमारा आंसर है ए जर्मनी। ए जर्मनी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। आज की क्लास आपकी रिकॉर्डेड क्लास रहेगी, ये लाइव क्लास नहीं है, रिकॉर्डेड क्लास है, because कुछ काम था तो आप लोगों की क्लासेस रिकॉर्ड रखी हैं ताकि आपकी प्रिपरेशन में कोई दिक्कत ना आए, इसलिए आपकी क्लास रिकॉर्ड रही। कल से आपकी फिर से लाइव क्लासेस ही चलने लग जाएंगी, ठीक है।
थर्टी वन क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस भाग में अल्पसंख्यकों के लिए विशेष प्रावधान किया गया है? भाग सेकंड, भाग थर्ड, भाग फोर्थ या भाग फिफ्थ? बताइए क्या आंसर हो जाएगा। थर्टी वन क्वेश्चन का क्या आंसर हो जाएगा? तो इसका सही आंसर है हमारा बी, भाग थर्ड। ठीक है, आप लोग इसे लाइव क्लास की तरह ही लीजिएगा और कमेंट आपके चैट बॉक्स में आप इसके आंसर भी देते रहिएगा। ठीक है, चलिए थर्टी टू क्वेश्चन, विधान परिषद के कितने सदस्य राज्य के राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए जाते हैं? विधान परिषद के कितने सदस्य, कितने सदस्य किए जाते हैं राज्य के राज्यपाल द्वारा मनोनीत? बताइए विधान परिषद में। ए एक बटा चार, बी एक बटा तीन, सी एक बटा छः या डी एक बटा बारह। बताइए क्या आंसर हो जाएगा बत्तीस, थर्टी टू क्वेश्चन का। तो थर्टी टू क्वेश्चन का आंसर क्या है? इसका सही आंसर है हमारा सी एक बटा छः। ठीक है, थर्टी थ्री क्वेश्चन, भक्ति को दार्शनिक आधार प्रदान करने वाले प्रथम आचार्य कौन थे? भक्ति को दार्शनिक आधार प्रदान करने वाले प्रथम आचार्य कौन थे? A Ramanuj, B Shankaracharya, C Madhvacharya, D Vallabhacharya. भक्ति को दार्शनिक आधार प्रदान करने वाले, बताइए क्या आंसर हो जाएगा। थर्टी थ्री क्वेश्चन का क्या आंसर हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ए रामानुज। ए रामानुज इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Thirty four question, Swaraj party की स्थापना किस वर्ष की गई थी? स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ए 1919 में, बी 1920 में, सी 1922 में या डी 1923 में। बताइए थर्टी फोर क्वेश्चन का क्या आंसर हो जाएगा। तो इसका सही आंसर है हमारा डी 1923 में। ठीक है, चलिए थर्टी फाइव क्वेश्चन, संविधान में किन वर्गों के संबंध में विशेष प्रावधान किया गया है? संविधान में किन वर्गों के संबंध में विशेष प्रावधान किया गया है? ए अल्पसंख्यक एवं पिछड़े वर्ग, बी अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति, सी आंग्ल भारतीय समुदाय या डी उपरोक्त सभी। बताइए क्या आंसर हो जाएगा संविधान के बारे में कि इनमें से किन वर्गों के संबंध में विशेष प्रावधान है हमारे संविधान में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी उपरोक्त सभी, मतलब इन सब के संबंध में हमारे संविधान में एक विशेष कोई ना कोई विशेष प्रावधान दिया गया है। थर्टी सिक्स क्वेश्चन, राजा राममोहन राय और डेविड हेडर निम्नलिखित की स्थापना से जुड़े हुए थे। इनमें से किसकी स्थापना से जुड़े हुए थे राजा राममोहन राय और David Hare? A Hindu college, B Ripon college, C M A O college या डी संस्कृत कॉलेज। बताइए, बताइए इसका क्या आंसर हो जाएगा थर्टी सिक्स क्वेश्चन का। तो इसका सही आंसर है A Hindu college, A Hindu college इसका सही आंसर हो जाएगा। थर्टी सेवन क्वेश्चन, देश में आधुनिक तकनीक पर आधारित ऊनी कपड़ों का प्रथम कारखाना कानपुर में लाल इमली के नाम से स्थापित किया गया था। इसकी स्थापना कब हुई थी? बताइए लाल इमली की स्थापना कब हुई थी? ए 1776 ईस्वी, बी 1894 ईस्वी, सी 1926 ईस्वी या डी 1962 ईस्वी। थर्टी सेवन का आंसर बताइए आप लोग, इसका क्या आंसर हो जाएगा? तो इसका सही आंसर है हमारा 1894 में। ठीक है, आप लोग अपने आंसर देते रहिए। थर्टी एट क्वेश्चन, बुशमैन, बद्दू और आदि जनजातियाँ किस प्राकृतिक प्रदेश में पाए जाते हैं? बुशमैन और बद्दू, बताइए कहाँ ये जनजातियाँ कहाँ पाई जाती हैं? ए शीतोष्ण मरुस्थल, बी उष्ण मरुस्थल, सी टुंड्रा प्रदेश या डी टैगा प्रदेश। बताइए थर्टी एट क्वेश्चन का क्या आंसर हो जाएगा? तो जनजातियाँ कहाँ पाई जाती है? उष्ण मरुस्थल में। बी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, thirty nine question, thirty nine question है आपका, किस प्राकृतिक प्रदेश में सबसे अधिक दैनिक तापमान पाया जाता है? कौन सा प्राकृतिक प्रदेश ऐसा है जिसमें सबसे अधिक दैनिक दैनिक तापमान पाया जाता है? ए टैगा प्रदेश, बी मानसूनी प्रदेश, सी उष्ण मरुस्थलीय प्रदेश या डी विषुवतीय प्रदेश। बताइए थर्टी नाइन क्वेश्चन का क्या आंसर हो जाएगा? अधिक तापमान कहाँ पाया जाता है? तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा सी उष्ण मरुस्थलीय प्रदेश। ठीक है, फोर्टी क्वेश्चन, फोर्टी क्वेश्चन है हमारा, भारत का सर्वाधिक पटसन उत्पादक राज्य है। भारत का सर्वाधिक पटसन उत्पादक राज्य है। A Andhra Pradesh, B Bihar, C Tamil Nadu या डी पश्चिम बंगाल। सर्वाधिक पटसन उत्पादक राज्य कौन सा है? फोर्टी क्वेश्चन का आंसर दीजिए आप लोग। तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा सी, ओ सॉरी डी पश्चिम बंग, यानी पश्चिम बंगाल। ठीक है, फोर्टी सेवन हमने कल ही इस टाइप का क्वेश्चन किया था कि इसका नाम बदल के क्या रख दिया गया था। तो देखिए मिलते जुलते क्वेश्चन आते हैं, कोई इतने टफ क्वेश्चन नहीं आते। ठीक है, फोर्टी सेवन ओजोन परत अवस्थित है। ए क्षोभमंडल में, बी क्षोभ सीमा में, सी समताप मंडल में या डी प्रकाश मंडल में। बताइए ओजोन परत कहाँ पे स्थित है? बताइए फोर्टी वन क्वेश्चन का क्या आंसर हो जाएगा? तो इसका सही आंसर है हमारा समताप मंडल में। ठीक है, अच्छा और ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? ओजोन दिवस मनाया जाता है हमारा सिक्सटीन सितंबर में। ठीक है, तो ये भी आप याद रखिएगा, दिवस भी पूछे जाते हैं। चलिए फोर्टी टू क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस परिस्थिति में मंत्रिपरिषद विघटित नहीं हो सकती है? ऐसी कौन सी परिस्थिति जिसमें मंत्रिपरिषद विघटित नहीं हो सकती है? ए किसी मंत्री के पदत्याग से, बी प्रधानमंत्री की मृत्यु से, सी प्रधानमंत्री के पदत्याग से या डी प्रधानमंत्री की पदच्युति से। बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? फोर्टी टू क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर है हमारा किसी मंत्री के पद त्याग से मंत्रिपरिषद विघटित नहीं हो सकती है। ठीक है, फोर्टी थ्री क्वेश्चन, मृत घाटी स्थित है। बताइए मृत घाटी कहाँ स्थित है? ए सहारा मरुस्थल में, बी कालीहार कालाहारी मरुस्थल में, सी कैलिफोर्निया में या डी अरब में। बताइए फोर्टी थ्री क्वेश्चन का क्या आंसर हो जाएगा? फोर्टी थ्री क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? सी कैलिफोर्निया में। सी कैलिफोर्निया में मृत घाटी स्थित है। ठीक है, चलिए फोर्टी फोर क्वेश्चन, विश्व का सबसे गर्म प्रदेश स्थित है। विश्व का सबसे गर्म प्रदेश कहाँ स्थित है? ए भूमध्य रेखीय प्रदेश, बी भूमध्य सागरीय प्रदेश, सी चीन तुल्य प्रदेश या डी सहारा तुल्य प्रदेश। बताइए विश्व का सबसे गर्म प्रदेश स्थित है। फोर्टी फोर क्वेश्चन, तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा डी सहारा तुल्य प्रदेश। ठीक है, फोर्टी फाइव क्वेश्चन, किस फसल के लिए पानी की अधिकता आवश्यक है लेकिन जमाव की नहीं? पानी की अधिकता आवश्यक है लेकिन उसके जमाव की आवश्यकता नहीं है। ए धान, बी जूट, सी चाय या डी मूंगफली। बताइए forty five question, forty five question, तो बताइए कौन सी फसल ऐसी जिसमें पानी की अधिकता तो आवश्यक है लेकिन उसके जमाव की आवश्यकता नहीं है? तो इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा सी चाय। ठीक है, चलिए फोर्टी सिक्स क्वेश्चन, टीपू सुल्तान की राजधानी थी। टीपू सुल्तान की क्या राजधानी थी? A Srirangapatna, B Mysore, C Bangalore या डी भाग्यनगर। बताइए क्या आंसर हो जाएगा फोर्टी सिक्स क्वेश्चन का। फोर्टी सिक्स क्वेश्चन का आपका सही आंसर है श्रीरंगपट्टनम। ठीक है, और श्रीरंगपट्टनम इसका सही आंसर है। फोर्टी सेवन क्वेश्चन, निम्न देखो निम्न देशों में से सबसे अधिक जनसंख्या किसकी है? सबसे अधिक जनसंख्या इन देशों में बतानी है, विश्व में नहीं पूछी गई है, इन देशों में पूछी गई है। तो आप बताइए इंडोनेशिया, जापान, पाकिस्तान या सूडान, इसमें से कि, किस देश की जनसंख्या सबसे अधिक है? ठीक है, तो इसका सही आंसर है हमारा इंडोनेशिया। इन सब में इंडोनेशिया की जनसंख्या अधिक है। ठीक है, forty seven, forty eight question, सिखों के पवित्र धार्मिक ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब के संकलनकर्ता हैं। बताइए गुरु ग्रंथ साहिब के संकलनकर्ता कौन है? A Guru Arjan Dev, B Guru Nanak Dev, C Guru Gobind Singh या डी गुरु रामदास। बताइए फोर्टी एट क्वेश्चन, तो इसका सही आंसर है हमारा गुरु अर्जुन देव। ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए फोर्टी नाइन क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भारत का पहला नगर निगम कहाँ स्थापित हुआ था? A Calcutta, B Chennai, C Mumbai या डी दिल्ली। भारत का पहला नगर निगम कहाँ स्थापित हुआ था? तो इसका सही आंसर है हमारा बी चेन्नई। बी चेन्नई इसका सही आंसर है। ठीक है, और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, भारत में पंचायती राज प्रणाली का शुभारंभ कब और कहाँ हुआ था? पंचायती राज प्रणाली बताइए कहाँ शुरू हुई थी और कब हुई थी? तो इसका आंसर बताइए, पाँच जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन फैज़ाबाद में, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ नागौर में, चौदह नवंबर उन्नीस सौ उनसठ अहमदाबाद में या तीन दिसंबर उन्नीस सौ साठ भोपाल में। पंचायती राज प्रणाली का शुभारंभ कब और कहाँ हुआ था? आज का लास्ट क्वेश्चन है, बताइए। तो इसका सही आंसर है हमारा दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में। ठीक है, चलिए उनसठ में और कहाँ हुआ था? नागौर में, उन्नीस सौ उनसठ में नागौर में। ठीक है, इसका सही आंसर हमारा बी है। चलिए आज के हमारे क्वेश्चन यहीं खत्म होते हैं। क्लासेस की आप लोग टाइमिंग देख लीजिए, ये है शाम को छः बजे रीजनिंग की क्लास है, छः बजे है रीजनिंग की क्लास आपकी है, कल आपकी छः बजे होगी। ठीक है, तो बाकी आपकी ये देखो सुबह दस बजे हिंदी की, सुबह ग्यारह बजे सामान्य ज्ञान की, शाम पाँच बजे सामान्य ज्ञान विज्ञान कला वर्ग की और शाम छः बजे आपकी रीजनिंग की क्लासेस होंगी। ठीक है, और आज आपकी क्लास लाइव क्लास थी तो कोई दिक्कत नहीं है, कल से आपकी क्लासेस रेगुलरली आपकी जैसे लाइव क्लासेस हो रही थी, सॉरी आज की क्लास रिकॉर्डेड क्लास थी और कल से जैसे आपकी लाइव क्लासेस हो रही थी वैसे ही आपकी लाइव क्लासेस होती रहेंगी। ठीक है, तो चलिए आप लोग थैंक यू आप लोगों का, और आप लोग अपनी प्रिपरेशन करते रहिए। ठीक है।